खास एक्सक्लूजिव हमसे बाचित के खादे सचिव सुधानशू पांडे ने उनके मताबिक जो रिटेल महंगाई मार्केट में अभी भी खाने के टेलों की कीमतों में से 15% की गिरावट आ सकती है मर्पी में बदलाव करने का निर्देश भी दिया जाएगा यह बात उनने कई है यह बात तब कई है जब पाम ओयल करीब करीब 40% टूटा अपने हाई से सब्सक्राइब कर रही है जो इंटर मिनिस्टेरियल कमेटी है वो रेगूलर मिलती रहती है और जब भी उचित कदम जो भी महसूस किया जाए कि सरकार उसके ओपर फैसला लेगी यह सरकार मानिटर करती है इन चीजहों को प्राइजिज को भी मानिटर करती है क्वांटिटीज को मॉनिटर करती है और उसके बाद जो भी उचित होगा वो फैसला सरकार लेती है और भी तो विश्व की जो इस्थिती है वो बदली नहीं है हमारे यहां एक ही क्रॉप वीट की होती है वो आई थी और गवर्मेंट प्रक्यूर्मेंट जो है वो टार्गेट अचीव नहीं कर पाया था तो हमारी पहली कोशिश तो यह है कि पॉब्लिक इस्टिबूशन सिस्टम के लिए जो क्वांटिटी है हमारे पास उसका हम सही इस्तेमाल करें इन अदेशन तो इस दीप्राइज इडिबल ओल अदेशन और इस दीप्राइज इस इस दीप्राइज इस आप्राइज इस प्राइज अपर चेंज़ इस अब होगता है कि यह प्राइज ओर कम होंगे क्योंकि जो बहुत सारे कंट्रीज में जिन्होंने एक्सपूर्ट बीच में बंद किया था उससे उनके स्टॉक्स की अविलिबिल्टी बहुत बढ़ गई थी और वो सड़नली मार्केट में आया जिसकी वज़े से प्राइज इस गिरे हैं तो अभी हम उम्मीद करते हैं और इसके बाद हमारी भी अपनी डूमेस्टिक क्रॉप्स जो हैं वो भी आने लगेंगी स्वयाबीन की क्रॉप अब आ जाएगी और जो लोकल ओयल्स हैं उनके उपर भी बढ़ावा देने का सरकार का पूरा प्रयास है तो डूमेस्टिक प्रोडक्शन भी बढ़ने की वज़े से हमारे प्राइज में नर्मी रहेगी अब पिशली बाद जो हमने बात करी थे तब आपने कुछ पांस से दस फेस्टिक की नर्मी आने के बात करी तो लगबग दो से चार परसेंट की नर्मी आए भी है लेहाजा मैं यह समझना चाहूंगा कि फेस्टिव सीजन को देखते हुए आपको क्या उमीद है कि यह जो नर्मी का अगर आँकड़े के नजीरे से देखें तो आपका एनलिसेज क्या कहता और कितना परसेंटेज में यह जा सकता नीचे देखे ओल्रेडी प्राइज जो है नीचे आए हैं और हमारी कोशिश होगी कि जो आयल कंपनी हैं वो रिटेल प्राइज में वो बेनेफिट कंजूमर को पास ओन करें तो उसके ऊपर हम उनके साथ कल चर्चा कर रहे हैं हमारी कोशिश होगी कि वो भी रीजन देखेंगे और उस दाम को जो है वो उप्भोकता तक उसका benefit पहुचाएंगे एक आखरी सवाल public distribution system में लगतार सुधार की बात होती है आप उसमें digital penetration करने के भी प्रयास कर रहे हैं इस system को सुधारने के दिशा में और क्या कुछ कदम हो सकते हैं जिस पर सरकार काम कर रही है और उसको किस तरीके से implement करना चाहेगी यह एक continuous process है आज पहली बार state की PDS ranking index जो है honorable minister ने release की है जिससे की states को मौका मिलेगा अपनी व्यवस्थाओं को understand करने का और उसमें क्या सुधार किया जाना है उसके उपर चर्चा करने का चले बिल्कुल तो clearly यहाँ पर बात करते हैं जिसना से खाद्य सच्चेव हमें बता रहे थे कि clearly जो government है वो prices को monitor कर रही है inflation के अगेंस तो जिसना से steps almost hurts, curbs लगाने की बात ही हो रही है, curbs लगाए भी जाने, export duty जैसे ही बढ़ाई जा रही है